अब हम लोग चलेंगे अगले टाइप में। टाइप फोर के बाद अब बारी है टाइप फाइव की। यह भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप है और हर एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन, जहाँ भी मैथ से क्वेश्चन पूछा जाएगा ना, हर एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। Type five, very very important type, ठीक है। बोला क्या इस क्वेश्चन में देखिएगा, एक निश्चित कार्य को पूरा करने के लिए 20 व्यक्ति को दिन में आठ घंटा काम करते हुए पंद्रह दिन का समय लगता है। उसी काम को चार दिन में पूरा करने के लिए साठ व्यक्तियों को प्रतिदिन कितना घंटा काम करना होगा। यह जो टाइप है ना, इसको हम लोग बोलते हैं M D H type. क्या कहलाएगा ये आपका? M D H type. और यहाँ पे M D H formula का भी हम लोग उपयोग करेंगे। क्या करेंगे? M D H formula का उपयोग करेंगे। M D H formula क्या होगा? इसमें हम लोग सबसे पहले लिखते हैं एम वन गुना एच वन या डी वन, एक ही बात है, पहले एच वन लिखिए पहले डी वन लिखिए, बट्टा एम वन गुने एच वन गुने डी वन बट्टा डब्लू वन बराबर एम टू गुना एच टू, ठीक है, एम टू गुना एच टू गुना डी टू बट्टा डब्लू टू। इस फॉर्मूला को आप अच्छे से समझ लीजिए, बहुत काम आएगा। एम वन गुने एच वन गुने डी वन बट्टा डब्लू वन बराबर एम टू गुने एच टू गुने डी टू बट्टा डब्लू टू। देखिए इसमें एम डी एच आ गया। एम का मतलब क्या होता है? एम का मतलब होता है नंबर ऑफ मेन, यानी वर्कर्स का संख्या। वर्कर मेन के रूप में भी हो सकता है, वोमेन के रूप में भी हो सकता है, बच्चा के रूप में भी हो सकता है, या मशीन के रूप में भी हो सकता है। किसी भी फॉर्म में आपका वर्कर हो सकता है। डी का मतलब क्या होगा? कितने दिनों तक वह वर्कर काम किया। डी फॉर यहाँ पे हो जाएगा डेज और एच फॉर हो जाएगा आपका आवर. तो जब भी सवाल इस तरीके से दे कि इतना वर्कर प्रतिदिन इतना घंटा काम करके किसी काम को इतने दिनों में कर सकता है, तो ऐसे सवाल में हम लोग M D H formula का उपयोग करते हैं, जहां एम का मतलब होगा number of workers, M for man, और वर्कर का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है मैन ही है, इस वजह से मैन ले रहे हैं यहाँ पे। डी फॉर क्या होगा? डेज, यानी कितने दिनों तक काम करता है। एच फॉर क्या हो जाएगा? आवर, यानी कितना घंटा प्रतिदिन काम करता है। और डब्ल्यू फॉर क्या हो जाएगा? वर्क। डब्ल्यू फॉर क्या होगा? वर्क, यानी कितना काम करता है। तो जो काम होगा हमेशा नीचे रखिएगा, ध्यान रखिएगा। M one H one D one, आदमी का संख्या, कितना घंटा काम किया, कितना दिन काम किया, सब ऊपर रहेगा, काम सिर्फ कहाँ रहेगा? नीचे। ठीक है, आगे चलिए M two H two D two. अब यह टू और वन क्या है? तो पहली बार जो वर्कर का संख्या देगा उसको एम वन से डिनोट करेंगे, ठीक है, और दूसरी बार जो वर्कर का संख्या देगा उसको एम टू से। पहली बार जो जितना घंटा यह वर्कर काम करेगा उसको एच वन से, जितना दिन काम करेगा उसको डी वन से, जितना काम करेगा उसको डब्ल्यू वन से। और दूसरी बार जितना घंटा काम करेगा एच टू से, जितना दिन काम करेगा डी टू से, और जो काम करेगा उसको डब्ल्यू टू से हम लोग डिनोट करेंगे।
काम का मात्रा अगर नहीं दे रखा हो तो यहाँ पे हम लोग एक ले लेंगे, ध्यान रखिएगा। अगर कुछ भी काम नहीं है तो हम क्या ले लेंगे, एक ले लेंगे। आगे देख लीजिए, अब आपका क्या होता है कि पहले वाले भाग का सभी डाटा देगा, M one, H one, D one, W one सब कुछ मिलेगा। इसमें से कोई एक मिसिंग होगा उसी का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा, या तो एम टू निकालना पड़ सकता है या एच टू डी टू या फिर डब्ल्यू टू में से कुछ भी निकालने के लिए देगा। इधर से कोई एक मिसिंग होगा उसका वैल्यू निकालना पड़ेगा, जिसका वैल्यू निकालना पड़ेगा उसको हम लोग क्या कर लेंगे, उसको हम लोग एक्स मान के अपना आंसर निकाल लेंगे। दूसरा चीज कि यही फॉर्मूला जो है आपका क्या बन जाता है कभी-कभी क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन के पहले भाग में अगर आवर का चर्चा नहीं किया है तो फॉर्मूला हमारा चेंज होकर के हो जाएगा एम वन गुने डी वन बट्टा डब्ल्यू वन। इस तरह का भी खूब क्वेश्चन आता है, बराबर एम टू गुना डी टू बट्टा डब्ल्यू टू, एम टू गुना डी टू बट्टा क्या लिखेंगे, डब्ल्यू टू। इसका उपयोग कब करना है, अगर पहले भाग में आवर नहीं दिया है, यह नहीं बोला है कि कितना घंटा काम करता है, तो फॉर्मूला हमारा चेंज होकर के यह हो जाएगा। जैसे इस क्वेश्चन में आइए इसको उपयोग हम लोग करते हैं। बोला है एक निश्चित कार्य को पूरा करने के लिए 20 व्यक्ति, तो एम वन का वैल्यू क्या हो गया, एम वन का वैल्यू आपका 20 हो गया। आगे चलिए, प्रतिदिन 8 घंटा काम करके एच वन का वैल्यू कितना हो गया, 8 घंटा। 15 दिनों में पूरा करता है, 15 दिन में पूरा करता है, कितना काम नहीं मालूम है तो हम एक मान लिए। देख लीजिए क्या बोला था क्वेश्चन में, 20 व्यक्ति, एम वन का वैल्यू 20 हो जाएगा, दिन में 8 घंटा काम करते हुए 15 दिन का समय लगाता है, 8 घंटा काम करते हुए 15 दिन का समय लगाता है किसी काम को करने में। आगे बोला है उसी काम को, अब काम वही है जो डब्ल्यू वन है वही आपका डब्ल्यू टू है, मतलब इधर भी क्या लिखेंगे हम, एक लिखेंगे। उसी काम को 4 दिन में पूरा करने के लिए 60 व्यक्तियों को प्रतिदिन कितना घंटा काम करना होगा। इसी काम को कितना व्यक्ति से लेना है, 60 व्यक्ति से। 60 व्यक्ति प्रतिदिन कितना घंटा काम करे, यही तो पूछा है एच टू का मान, ताकि काम कितने दिनों में कर ले, 4 दिनों में कर ले। सवाल क्या पूछा है, सवाल पूछा है कि उसी काम को 4 दिन में करने के लिए 60 व्यक्ति को प्रतिदिन कितना घंटा काम करना होगा। 60 व्यक्ति प्रतिदिन कितना घंटा काम करे, एच टू पूछा है, इसको एक्स मान लिए ताकि काम 4 दिन में आपका फिनिश हो जाए। बस इस पैटर्न के ऊपर लेकर के क्वेश्चन को आना है और फटाफट से सोल्व कर लेना है। सोल्व कर लीजिए। देखिए अगर आप इसको काटते हैं तो 20 से काटिएगा, ऊपर से ऊपर वाला कटेगा ना, 20 से काटिएगा तो 3 बार में, 3 से काटिएगा तो 3 पंचे 15 हो जाएगा, 4 से काटिएगा 4 दूना 8 हो जाएगा। इधर क्या है, दो गुने पाँच, तो दो गुने पाँच दस हो जाएगा, बराबर इधर क्या बचा, एक्स। एक्स किसका वैल्यू आया है, जो हम लोग माने थे, क्या माने थे एक्स को, एक्स को माने थे कि प्रतिदिन कितना घंटा काम करता है, जो पूछता है उसी को तो एक्स मानते हैं। तो प्रतिदिन 10 घंटा काम कर, अगर करे उस काम को करने में 60 व्यक्ति को कितना दिन समय लग जाएगा, 4 दिन। आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, इस फॉर्मूला के ऊपर डाटा को डाल देना है और अपना आंसर निकाल लेना है, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यहाँ बोला है कि 24 व्यक्ति प्रतिदिन 12 घंटा, एम वन का मान कितना हो गया 24, एच वन का मान कितना हो गया 12। 24 व्यक्ति प्रतिदिन 12 घंटा काम करके एक काम को 15 दिन में, एक काम को कितने दिन में करता है 15 दिन में। 24 आदमी प्रतिदिन 12 घंटा काम करके एक काम को 15 दिन। तो बोला है 36 व्यक्ति प्रतिदिन 10 घंटा काम करके, आगे देख लीजिए फिर से क्या बोला, 36 व्यक्ति प्रतिदिन 10 घंटा काम करते हुए उसके दोगुने काम की मात्रा को कितना दिन में, कितना दिन में पूरा करेगा। डी टू का क्या पूछा है यहाँ पे, डी टू का मान पूछा है, डी टू का मान एक्स मान लिए और इसके दोगुने काम को। छत्तीस व्यक्ति दस घंटा काम करते हुए उस काम के दोगुने काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। छत्तीस व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटा काम करते हुए पीछे जो काम हुआ उसके दोगुने काम को कितना दिन में पूरा करेगा, क्या पूछ रखा था, डी टू पूछ रखा था। डी टू को हम क्या मान लिए, एक्स मान लिए। सोल्व करिए, आंसर आपका आ जाएगा। दो से अगर हम इसको काटते हैं कितना हो जाएगा, दो से काटिएगा तो अट्ठारह हो जाएगा। आगे देख लीजिए, आगे छः से काटेंगे तो छः दूना बारह हो जाएगा और छः तिरिक अट्ठारह हो जाएगा यहाँ पे, और तीन से काटेंगे तो तीन पंचे पंद्रह हो जाएगा। यहाँ पाँच गुना दो कितना हो जाएगा, दस आपका कट जाएगा। इधर आपका बच गया चौबीस बराबर इधर एक्स। एक्स क्या माने थे, जो क्वेश्चन में पूछा था, डी टू एक्स माने थे, तो एक्स का वैल्यू आपका चौबीस हो जाएगा। आंसर इस क्वेश्चन का विकल्प बी। सिर्फ और सिर्फ क्या करना है आपको, इस पैटर्न के ऊपर डाटा को पुट कर देना है। अगला सवाल देखिए क्या बोला है, पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटा काम करके नौ सौ रुपये कमाता है। पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटा काम करके कितना कमाता है, नौ सौ रुपया कमाता है। इस बार क्वेश्चन में देखिए एम वन गुने एच वन बट्टा डब्ल्यू वन, डी वन नहीं दिया, तो पहले भाग में अगर डी वन नहीं दिया है तो फॉर्मूला हमारा क्या होगा, एम वन गुने एच वन बट्टा डब्ल्यू वन, ठीक है। तो पंद्रह व्यक्ति छः घंटा में नौ सौ रुपया कमाता है, नौ सौ रुपया कमाता है, इसका मतलब कि जितना काम करेगा उतना ही कमाएगा ना, तो जो कमाई होगा उसको आप वर्क मानिएगा और कहाँ रखिएगा, नीचे। तो पंद्रह व्यक्ति छः घंटा में नौ सौ रुपये कमाता है, तो हमें बताना है कि बीस व्यक्ति, क्या बताना है, बीस व्यक्ति दस घंटा में कितना रुपया कमाएगा, यानी डब्ल्यू टू का मान हमसे पूछा गया है। सोल्व कर लीजिए, अगर आप इसको काटिएगा तो पंद्रह छक्के नब्बे, नब्बे से काटिएगा नौ सौ को कितना बार में कट जाएगा, दस बार में। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, एक्स बराबर क्या होगा, बीस गुने दस दो सौ, दो सौ में दस से गुना करिएगा दो हज़ार। हमारा आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा कि दो हज़ार रुपया आपका कमा लेगा, ठीक है। कितना कमा लेगा, दो हज़ार रुपया, विकल्प ए आपका सही आंसर। आगे चलिए, अगला देखिए क्या है, प्रतिदिन आठ घंटा काम करते हुए अट्ठारह व्यक्ति तीन यूनिट काम दस दिन में। आठ घंटा काम करते हुए अट्ठारह व्यक्ति, देखिए अट्ठारह व्यक्ति प्रतिदिन तीन घंटा काम करता है।
अट्ठारह व्यक्ति प्रतिदिन कितना घंटा? आठ घंटा काम करता है तो तीन यूनिट काम दस दिन में। अट्ठारह व्यक्ति प्रतिदिन आठ घंटा काम करता है तो इस तरीके से दस दिन में जो है वह कितना यूनिट काम करता है? दस दिन में आपका तीन यूनिट काम काम करता है। बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि M one H one D one W one क्या है। बोला है आठ घंटा एच वन हो जाएगा, अट्ठारह व्यक्ति एम वन हो जाएगा, तीन यूनिट काम। तो तीन यूनिट काम करता है तो तीन तो काम है ना तो काम कहाँ रहेगा? नीचे रहेगा। दस दिन में पूरा करता है, डी वन का मान दस हो गया। आगे बोला है प्रतिदिन छः घंटा काम करते हुए पच्चीस व्यक्ति। अब देखिए पच्चीस व्यक्ति से प्रतिदिन हमें छः घंटा काम लेना है, ठीक है। पच्चीस व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटा काम करते हुए पच्चीस व्यक्ति पाँच यूनिट काम कितने दिन में, कितने दिनों में डी टू का मान पूछा है, कितना यूनिट काम इसे लेना है, इससे लेना है पाँच यूनिट काम। तो बट्टा में क्या लिखेंगे, पाँच लिखेंगे, ठीक है। इधर कितना यूनिट काम लेना था, तीन यूनिट। इधर कितना यूनिट काम लेना है हमें, पाँच यूनिट। तो बट्टा में हम पाँच लिखे। सोल्व करिए, तीन से काटिएगा, तीन छक्के अठारह हो जाएगा, पाँच से काटिएगा पंचे पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। छः से आपका छः कैंसिल हो गया, पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस हो जाएगा, दो गुना आठ सोलह, सोलह किसका वैल्यू हो जाएगा, एक्स का। तो एक्स का वैल्यू सोलह हो गया। एक्स क्या माने थे, एक्स माने थे कितने दिनों में काम आपका कंप्लीट करेगा, पाँच यूनिट, एक्स का मान आपका सोलह आ गया। हमें ध्यान रखना है बस इतना सा कि देखिए पाँच यूनिट डब्लू टू का मान हो गया, डब्लू वन का मान कितना हो गया, तीन यूनिट हो गया। जो काम होगा उसको हमेशा कहाँ रखना है, हमेशा उसको नीचे रखना है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, बोला है पंद्रह श्रमिक दस दिन में, पंद्रह श्रमिक यानी पंद्रह मजदूर जो है वह दस दिन में कितना कमाता है, अट्ठारह सौ रुपये। तो पंद्रह गुने दस बट्टा क्या लिखेंगे, अट्ठारह सौ बराबर। आठ दिन में पाँच श्रमिक, पाँच श्रमिक जो है वह आठ दिन में, पाँच व्यक्ति आठ दिन में कितना रुपया कमाएगा, कितना धन अर्जित करेगा। सोल्व करिए, काटिएगा यहाँ पे तो जीरो से तो पहले जीरो एक काट लेते हैं, पाँच से काटेंगे तो पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा और तीन से काटेंगे कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए एक्स का वैल्यू छः अठे अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपये आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो, चार सौ अस्सी रुपये आपका कमा लेगा। आगे चलिए, अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर उनचास। बोला है बारह आदमी नौ घंटा प्रतिदिन काम करके, देखिए बारह आदमी प्रतिदिन नौ घंटा काम करके किसी काम को तीस दिन में, किसी काम को कितने दिन में, तीस दिन में, किसी काम से पता नहीं चलता है तो हम एक यूनिट काम ले लिए। आगे चलिए, अब बोला इसके दस गुने काम को, इधर जितना काम हुआ है ना उसका दस गुना काम, दस गुने काम को पाँच घंटा प्रतिदिन करते हुए चौबीस दिन में पूरा करने के लिए कितना आदमी, एम टू का वैल्यू पूछा है तो एम टू का वैल्यू एक्स मान लिए। प्रतिदिन इससे पाँच घंटा काम लेना है और इस काम को कंप्लीट करवाना है कितना दिन में, चौबीस दिन में। पाँच घंटा प्रतिदिन काम करते हुए चौबीस दिन में द, इसके दस गुना काम को पूरा करने के लिए कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, बस सोल्व करिए आंसर आएगा।
यहाँ पे पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा और दो से काटेंगे तो बारह दूना चौबीस हो जाएगा। आगे देखिए बारह से बारह कैंसिल हो गया, नौ में तीस से गुना करेंगे दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर बराबर कितना होगा एक्स, यानी दो सौ सत्तर व्यक्तियों की आवश्यकता होगी। यही आपके सवाल का सही जवाब होगा। आगे चलिए।